हेलो विवर्स वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल फ्रेंड्स आपको आज हैं स्ट्रेच मार्ट के बारे में बताएंगे कि स्ट्रेच मार्ट होने के कारण क्या है और उनका किस तरह से हम घर पे ही उपचार कर सकते हैं दोस्तो प्रेगनेंसी बोडी बिल्डिंग जादा वजन बढ़ने या वजन जादा कम होने से और उम्र बढ़ने के साथ शरीद पर हलकी पतली रेखाएं उभरने लगती है इन्हें हम स्ट्रेच मार्ट कहते हैं इस्ट्रेश मार्स जाधा तर पेट के निचले हिस्से हीप पे बाजू पे और जांगों पे होता है और ये मार्स हमारी खुबसूरती बिगाणने में कोई कसर नहीं छोड़ते वैसे तो आजकल इससे छुटकारा पाना बहुत आसान हो गया है सरज़री के द्वारा लेकिन य कोई इसको अफॉर्ड नहीं कर पाता है तो इसलिए आपके लिए कुछ मैं घरेलू उपाएं लेकर के आई हूं जो बहुत जादा यूसफूल है और करने में भी बहुत आसान है तो दोस्तों यह हमारे आज के पांच होम रेमेडिव फर्स्ट जो है वह है टमाटर और का रस मिलाई है अब इस पेस्ट को दस मिनिट तक स्टेच मार्स पर लगा के रखें फिर ठंडे पानी से धो लीजिए हमारा जो सेकेंड होम मेंड रेवरी वह है ऐलो वीरा जैल लीजिए अच्छा होगा अगर आप ऐलो वीरा की पतियों से जैल निकाल लेते हैं यह ज्या जैतुन का तेल लीजिए इसमें ऐसे तत्वा और एंटि ऑक्सिडेंट होते हैं जो स्टेच मार्स को दूर करते हैं जैतुन के तेल में सीरका और पानी मिलाकर रात में लगा लीजिए हमारा फोर्थ होम मेंड रेवेडिजिए आपको स्क्रब करना है और स्क्रब करने के ल स्क्रब का काम करता है तो इसके लिए एक चम्मच शुगर में आपको हाफ चम्मच बाधाम का तेल और नीम्बू की कुछ बुन मिलाकर मार्स पर लगाना है और अपने हलके हाथों से स्क्रब करना है ऐसा करने से आपके मार्स भीरे भीरे हलके पड़ जाएंगे और हमारा जो लास्ट है होममेड रेमेडी वो है लेवेंडर का ओईल लीजे और इसे दिन में तीन बार अपने स्टेच मार्स पर लगाई है इससे आपके धीरे-धीरे निशान गायब होने लगते हैं और उसकी जगह पे तो अच्छा नहीं आने लगती है तो दोस्तों यह कुछ आस तो प्लीज इसे लाइक करिए फ्रेंड्स के साथ में शेयर करिए और मेरी चैनल को सब्सक्राइब करिए थैंक्स वर वाचिंग मैं वीडियो फ्रेंड्स बाए